नमस्कार दोस्तों, welcome to Udaan of success. आज हम नाव और धारा boat and stream का फर्स्ट पार्ट डिस्कस करेंगे। इसमें आज हम पढ़ेंगे कि जब नाव धारा के साथ चले या उसके विरुद्ध चलती है तब उनकी चाल में क्या डिफरेंस आता है और किस तरह की चाल होगी उनकी। तो आज हम इसे basic concept के साथ समझेंगे, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and press the bell icon. देखो, इसमें बोला गया है नाव, पानी और सापेक्ष चाल, ये क्या होते हैं ये समझते हैं पहले। देखो, नाव को boat बोलते हैं, यानी जब नाव पानी के साथ चले, यानी अगर पानी की बहाव इस डायरेक्शन में चल रहा है और अगर उसी डायरेक्शन में नाव की भी चाल हो तो क्या होगा, नाव में पानी का जो है पुश करेगी यानी धक्का देगी तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। कितनी स्पीड बढ़ेगी? जितनी स्पीड पानी की होगी, जितनी स्पीड पानी की होगी उतनी ही स्पीड नाव की और ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी नाव की एक्चुअल स्पीड से ज़्यादा स्पीड हो जाएगी। तो यानी अगर मान लो नाव की स्पीड बी किलोमीटर पर घंटा है, नाव की स्पीड अगर बी किलोमीटर पर घंटा है, यानी बी इसलिए ले लिया, boat लिखा गया है ना, तो पहला लेटर ले लिया है boat, boat जहाँ से कंफ्यूजन ना हो, आराम से समझ सकें। तो बी किलोमीटर पर घंटा है तो और जब और इस पानी की स्पीड डब्लू किलोमीटर पर घंटा हो, पानी की स्पीड डब्लू किलोमीटर पर घंटा हो तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। रिलेटिव स्पीड क्या होती है? रिलेटिव स्पीड वो होती है कि जिस भी डायरेक्शन में दो ऑब्जेक्ट चल रहे हैं उनकी स्पीड जिस भी डायरेक्शन में है, उनका जो रिजल्ट में स्पीड मिलेगा हमें उसे रिलेटिव स्पीड कहते हैं, यानी सापेक्ष चाल कहते हैं। जब हम पानी के साथ नाव चलाएंगे तो क्या होगा, स्पीड बढ़ जाएगी, तो यानी स्पीड क्या होगी, सापेक्ष चाल क्या हो जाएगी, बी प्लस डब्ल्यू, यानी पानी की चाल प्लस boat की चाल यानी नाव की चाल, ये रिलेटिव स्पीड हो जाएगी। कब? जब पानी के साथ चलेंगे। लेकिन अगर मान लो जो पानी है उसकी डायरेक्शन इस तरह से चल रही है आगे की तरफ और नाव जो है उसके अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है, यानी धारा के विरुद्ध चल रही है, तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी, यानी सापेक्ष चाल क्या हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि नाव की चाल जो भी है उसे कम होगी, कितनी, जितनी पानी की चाल होगी, यानी बी माइनस डब्ल्यू हो जाएगा रिलेटिव स्पीड। क्यों कि नाव को पानी धक्का देगा पीछे की तरफ, यानी पानी के विरुद्ध चलेगा। जब धारा चल बह रही है तो उसके विरुद्ध जब नाव चलेगी तो क्या होगा, पानी धक्का देगा, तो यानी पीछे लौटेगी। वो कितना लौटेगी, कितनी स्पीड कम हो जाएगी, जितने पानी की स्पीड होगी उतनी नाव की स्पीड कम हो जाएगी। तो यहाँ से हमने समझा कि सापेक्ष चाल क्या होती है। तो अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन बोला है, एक नाव धारा के साथ 15 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के विरुद्ध 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है, धारा और पानी की चाल बताओ। कोई बात नहीं, देखो इसमें क्या बोला गया है कि धारा के साथ, अब धारा के साथ यानी Stream के साथ, पानी के साथ चल रही है, तो इसका मतलब क्या है कि boat की स्पीड हमने क्या ली, रिलेटिव स्पीड निकालेंगे, क्या करेंगे, बी प्लस डब्ल्यू। धारा के साथ चल रही है तो क्या करेंगे, बी प्लस डब्ल्यू करेंगे, क्यों कि पानी की चाल भी उसमें ऐड हो जाएगी। तो क्या मिला हमें यहाँ पे पंद्रह। और आगे बोला गया अगर धारा के विरुद्ध, अब धारा के विरुद्ध की बात हो रही है तो यहाँ बोला गया है बी माइनस डब्ल्यू करेंगे, यानी बी माइनस डब्ल्यू, तो ये क्या हो जाएगा, नौ किलोमीटर, नौ किलोमीटर पर, पर घंटा, यही बोला गया है। तो अब इनको अगर हम इक्वेशन को सॉल्व कर दें तो क्या मिलेगा, ये माइनस से माइनस से डब्ल्यू कट जाएगा और यहाँ से हमें क्या मिला, two B, two B equal to, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये मिलेगा हमें ट्वेंटी फोर, और यहाँ से बी की वैल्यू क्या मिल जाएगी हमें, twenty four upon two equal to बारह, बारह किलोमीटर पर घंटा, बारह किलोमीटर पर घंटा होगी। बी, बी चाल किसकी थी, बी चाल हमने ली थी boat यानी नाव की चाल, नाव की चाल ली थी हमने, तो ये नाव की चाल हमें कितनी मिल गई, बारह किलोमीटर पर घंटा। अब पूछा गया है पानी की चाल बताओ, तो इसमें से ये इक्वेशन थे, इनमें से किसी भी इक्वेशन में अगर हम वैल्यू पुट कर दें तो यहाँ से हमें नाव पानी की चाल मिल जाएगी। तो वैल्यू पुट करते हैं तो बी की वैल्यू मिली है हमें, तो यानी अगर हम पहले इक्वेशन में वैल्यू पुट कर दें तो क्या हो जाएगा, twelve plus W equal to पंद्रह, और यहाँ से डब्लू इक्वल टू कितना हो जाएगा, पंद्रह माइनस बारह, यानी डब्लू इक्वल टू तीन किलोमीटर पर घंटा। इसका मतलब ये हुआ कि हमें धारा की चाल कितनी मिली, तीन किलोमीटर पर घंटा, और boat यानी नाव की चाल मिली हमें बारह किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, एक आदमी धारा के साथ सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और धारा के विपरीत आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तैरता है, स्थिर जल में तैराक की चाल बताओ। अब देखो यहाँ पर एक बात ध्यान देनी होगी कि स्थिर जल का मतलब ये होता है, जैसे आपने तालाब में देखा होगा कि पानी बहता नहीं है, वो मतलब उसकी स्पीड जीरो होती है, तो उसे स्टिल वाटर कहते हैं। यानी जिसकी स्पीड जीरो हो, जब पानी की स्पीड जीरो हो यानी पानी बहे नहीं, बिल्कुल ठहराव में हो, उसे स्टिल वाटर कहते हैं, यानी स्थिर जल कहते हैं। तो अब यहाँ से देखो क्या बोला गया है कि एक आदमी धारा के साथ यानी B plus W, B plus W, B plus W कितना हो जाएगा, सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। और धारा के विपरीत यानी B minus W, B minus W करेंगे तो यहाँ से मिलेगा हमें आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब फिर से वही प्रोसेस, इसको हम सॉल्व करेंगे तो W से W क्रॉस हो जाएगा। यहाँ पे क्या मिल गया, टू बी इक्वल टू चौबीस, इनको दोनों को ऐड करोगे कितना मिल गया, चौबीस। यहाँ से B करें, B इक्वल टू कितना हो जाएगा, twenty four upon two equal to बारह, बारह किलोमीटर प्रति घंटा, बारह किलोमीटर प्रति घंटा। और यही पूछा गया स्थिर जल में तैराक की चाल बताओ। ये देखो जो स्पीड आई है boat, boat या आदमी, आदमी की धारा के विरुद्ध जा रहा है तो नाविक यहाँ पे बी की जगह पे आप मैन भी लिख सकते हैं, कुछ भी वेरिएबल ले सकते हैं, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। boat यानी बी हमने इसलिए लिखा है कि नाव, नाव चला रहा होगा, नाव चला रहा हो या तैराक है तो वो अपने हाथों से वैसे भी तैर रहा होगा, तो कुछ भी ले सकते हैं, इस वेरिएबल से कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये हमें स्पीड मिल गई इसकी, स्टिल वाटर यानी स्थिर जल में तैराक की स्पीड हमें बारह किलोमीटर पर घंटे की स्पीड मिली। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक तैराक धारा के साथ छत्तीस किलोमीटर की दूरी छः घंटे में और चालीस किलोमीटर की दूरी धारा के विरुद्ध आठ घंटे में तय करता है, तो स्थिर जल में तैराक की चाल बताओ। अब देखो यहाँ पर आपको डिस्टेंस दी गई है, टाइम दिया गया है, तो पहले हमें इसकी स्पीड भी तो निकालनी पड़ेगी कि कितनी होगी। तो यहाँ से अगर मान लो तैराक धारा के साथ तैराक नाविक है, आप नाविक को एन भी ले सकते हो, बी boat नाव यानी boat भी ले सक भी ले सकते हो, कुछ भी वेरिएबल ले सकते हैं अपने अनुसार, यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो हमने मान लो कि तैराक की स्पीड को लिया बी, तैराक की स्पीड बी किलोमीटर पर घंटा है, हमने स्पीड बी ले ली। तो अब बोला गया है कि धारा के साथ तो बी प्लस डब्लू यानी धारा के साथ यानी डब्लू क्या है, वाटर की स्पीड, पानी की स्पीड, या धारा की स्पीड, तो ये कितना है, बी प्लस डब्ल्यू कितना है, थर्टी सिक्स अपॉन सिक्स, यानी थर्टी सिक्स अपॉन सिक्स करेंगे तो यहाँ से हमें कितना मिल जाएगा, ये सिक्स, सिक्स मिल जाएगा, सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन आगे बोल दिया गया कि चालीस किलोमीटर की दूरी धारा के विरुद्ध आठ घंटे में तय करता है, तो अब आठ घंटे में तय कर रहा है तो ये कितना हो जाएगा, यानी B minus W, B minus W, तो यहाँ से ये क्या मिल जाएगा हमें, बी माइनस डब्ल्यू मिलेगा चालीस बट्टे आठ, तो इक्वल टू मिल गया हमें ये पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। अगर हम इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दें, दोनों समीकरण अगर सॉल्व कर दें तो ये डब्ल्यू से डब्ल्यू क्रॉस हो जाएगा और यहाँ से हमें मिलेगा two B, two B equal to, इन दोनों को ऐड करेंगे, देखो यहाँ पर अब हम इन दोनों को ऐड करेंगे ना कि इसको, क्योंकि यहाँ से तो हमने स्पीड निकाली, ये ऐड नहीं करनी है, ये दोनों ऐड करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, इलेवन, इलेवन मिल जाएगा। और यहाँ से अगर हम बी की चाल निकालें तो ये बी कितना हो जाएगा, बी की स्पीड निकालेंगे तो यानी ये मिल गया हमें b equal to eleven upon two हो जाएगा और ये b equal to five point five kilometre प्रति घंटा, यानी five kilometre, five point five kilometre प्रति घंटा ये स्पीड हो जाएगी किसकी, नाविक की। और यही पूछा था कि जल में तैराक की स्पीड बताओ स्थिर जल में, और ये स्थिर जल की स्पीड है। अगर यहाँ पर पूछता, पूछता वो गिवन था कि धारा के साथ कितनी स्पीड थी उसकी और धारा के विरुद्ध कितनी थी, ये दोनों स्पीड हमें गिवन थी और स्टिल वाटर यानी स्थिर जल में स्पीड पूछा गया था, तो हमारा आंसर हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। आई होप ये कुछ basic चीज़ें आपकी क्लियर हुई होंगी, ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो मैं नेक्स्ट पार्ट में इससे एडवांस Level के क्वेश्चन लेकर आऊँगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।